नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं CTET दिसंबर 2019 उत्कर्ष क्लासेज जोधपुर द्वारा Final Answer Key बाल विकास और शिक्षा शास्त्र पेपर सेकंड। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप इस चैनल के ऊपर पहली बार पधारे हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाएँ ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, उत्कर्ष क्लासेज जोधपुर के द्वारा बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र पेपर सेकंड की ये Final Answer Key है। तो दोस्तों देख लेते हैं बाल विकास और शिक्षा शास्त्र। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, मानव विकास के संदर्भ में आनुवांशिकता तथा पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? राइट आंसर था इसका तीन नंबर, आनुवांशिकता एवं पर्यावरण दोनों एक जटिल पारस्परिक क्रिया के रूप में मानव विकास को प्रभावित करते हैं। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, एक प्रगतिशील कक्षा में, तो इसका सही उत्तर था चार नंबर, विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान की संरचना की जाती है। तीसरा क्वेश्चन था, सतत एवं समग्र मूल्यांकन में क्या शामिल हैं? तो इसका राइट आंसर था तीन नंबर, विविध प्रकार की रणनीतियों का प्रयोग करते हुए दोनों संरचनात्मक एवं संकलनात्मक आकलन का प्रयोग करना। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा बच्चे आदतों, कौशलों, मूल्यों तथा अभिप्रेरणा को विकसित करते हैं और जो उन्हें समाज का जिम्मेदार एवं क्रियाशील सदस्य बनाते हैं, उसे क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर था चार नंबर, समाजीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, एक समावेशी कक्षा में शिक्षक को क्या करना चाहिए? इसका राइट आंसर था चार नंबर, यह विश्वास करना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे में अपनी योग्यता एवं शक्ति के अनुसार सीखने की क्षमता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, एक विद्यार्थी कक्षा में निम्नलिखित लक्षण प्रदर्शित करता है, तो इसका राइट आंसर था दो नंबर, अधिगम अशक्तता वाले विद्यार्थियों के लिए। सातवां क्वेश्चन था, आपकी कक्षा के एक विद्यार्थी को विभिन्न स्रोतों के बार बार ये बताया गया है कि उसके सामाजिक वर्ग के लोग शैक्षिक क्षेत्र में निम्न निम्न स्तरीय प्रदर्शन करते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर था तीन नंबर, विभिन्न सामाजिक वर्गों के रोल मॉडल से संबंधित कहानी एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करना चाहिए। इसके बाद में आठवां क्वेश्चन पूछा गया था, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में सृजनात्मक विद्यार्थियों को किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? तो इसका राइट आंसर था दो नंबर, अनेक परिप्रेक्ष्यों को प्रोत्साहित करके नेक्स्ट क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सा कारक कक्षा में सार्थक अधिगम का पक्ष लेता है? तो इसका सही उत्तर था तीन नंबर, विषय वस्तु तथा बच्चों के संपूर्ण कुशल क्षेम एवं अधिगम के प्रति सच्चा सरोकार रखना। दसवां क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावशाली समस्या समाधान रणनीति का एक उदाहरण है? इसका राइट आंसर था साधन साध्य विश्लेषण समस्या को अनेक उपलब्ध उपलक्ष्यों में विभाजित करता है। ग्यारहवा क्वेश्चन पूछा गया था, एक शिक्षक एक समावेशी कक्षा में विशेष योग्यता वर्ग वाले अधिगमकर्ताओं की आवश्यकताओं को किस प्रकार से बता सकता है? तो इसका राइट आंसर था तीन नंबर, प्रत्येक विद्यार्थी की अधिगम के सशक्त पक्ष एवं कमजोरों के कमजोरियों के विश्लेषण के आधार पर विशिष्ट अधिगम उद्देश्यों को विकसित करना। बारहवां क्वेश्चन पूछा गया था, शिक्षक कक्षा में पढ़ाने में ध्यान न देने वाले बच्चों से किस प्रकार का बर्ताव कर सकते हैं? उनसे बात करके तथा उनकी अरुचि का कारण जानने की कोशिश करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संरचनावादी उपागम बताता है कि, तो इसका राइट आंसर था विद्यार्थी का पूर्व ज्ञान ज्ञान की संरचना के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। चौदहवां क्वेश्चन था, बच्चे अनेक घटनाओं के बारे में सहजानुभूति सिद्धांत की संरचना करते हैं। इस पृष्ठभूमि में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? सही उत्तर था चार नंबर, संवाद के द्वारा बच्चों की इन अवधारणाओं को चुनौती देनी चाहिए। पंद्रहवा क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम के लिए एक प्रभावशाली शिक्षण प्रणाली नहीं है? इसका राइट आंसर था चार नंबर, बच्चों को अंतर्दृष्टि के द्वारा अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करना। सोलह क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन से कारक अधिगम को प्रभावित करते हैं? तो दोस्तों इसके चारों ही उत्तर सही थे, तो इसलिए तीन नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से क्या ज्ञान के सार्थक संरचना की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण पहलू है? सही उत्तर होगा तीन नंबर, उद्दीपन प्रतिक्रिया संबंध। अठारह क्वेश्चन था, जब विद्यार्थी पुरस्कार पाने की इच्छा से बार बार किसी गतिविधि को करने का निर्णय लेते हैं, तो दोस्तों इसका सही उत्तर था तीन नंबर, अन्य लोगों को खुश करने के लिए कार्य करने के बजाय स्वयं की निपुणता के लिए उद्देश्य निर्धारित करना। उन्नीसवां क्वेश्चन पूछा गया था, संज्ञान और संवेग के बीच किस प्रकार का संबंध होता है? तो सही उत्तर था इसका तीन नंबर, दोनों के बीच एक गतिशील पारस्परिक क्रिया होती है। बीसवां क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सी मध्य बाल्य अवस्था की विशेषता होती है? दो नंबर, बच्चे तार्किक एवं मर्त रूप से सोचना प्रारंभ कर देते हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन था, परिवार एवं पास पड़ोस बच्चे के सामाजिकरण की प्राथमिक एजेंसी होती है। एक नंबर इसका सही उत्तर है। बाईसवां क्वेश्चन है, बाल्य अवस्था की अवधारणा से क्या अभिप्राय है? ये कि बच्चे शून्य से शुरुआत करते हैं और उनके गुण पूरी तरह से परिवेश के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं।
तेईसवां क्वेश्चन था, समाज में विभिन्न लिंगों के लिए उपयुक्त मानी जाने वाली पार प्रारूपिक विशेषताओं के बारे में जन सामान्य की अवधारणाओं को क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर था तीन नंबर, जेंडर रूढ़िवादिताएं। चौबीसवां क्वेश्चन था, हाल ही पाठ्यचर्या में ऐसी कहानियों को शामिल करने के लिए विवेकशील प्रयास किए गए हैं। इसका सही उत्तर है एक नंबर, यह जेंडर रूढ़िवादिता को समाप्त करता है। पच्चीसवां क्वेश्चन था, वाइगोत्स्की के अनुसार जब एक वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को, तो इसका सही उत्तर था दो नंबर, ढांचा। अगला क्वेश्चन है, नूर विद्यालय में अपना लंच बॉक्स लाना भूल गई तथा वह ये कहते हुए तान्या से उसका लंच साझा करने के लिए कहा, तो इसका राइट आंसर था आदान प्रदान परंपरागत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, के अनुसार बच्चे के चिंतन के बारे में सामाजिक क्रियाओं तथा सांस्कृतिक संदर्भों प्रभावों को समझना आवश्यक है, तो इसका राइट आंसर था लेव वाइगोत्स्की। अट्ठाईसवां क्वेश्चन था, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में निहितार्थ निकालते हुए, तो इसका सही उत्तर था एक नंबर, ऐसी समस्याएं प्रस्तुत करनी चाहिए जिसमें तर्क आधारित समाधान की आवश्यकता होती है। उनतीसवां क्वेश्चन था, हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार तार्किक गणितीय बुद्धि वाले एक व्यक्ति की क्या विशेषता हो सकती है? तो इसका सही उत्तर था तीन नंबर, पैटर्न को खोजने की एवं तर्क की लंबी श्रृंखला को हल करने की क्षमता और संवेदनशीलता। तीसवां लास्ट क्वेश्चन था, जीन प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार, तो इसका सही उत्तर था अमूर्त सक्रियात्मक अवस्था। तो दोस्तों, मैंने आपको उत्कर्ष क्लासेज द्वारा जारी बाल विकास और मनोविज्ञान के जो 30 क्वेश्चन पूछे गए थे उनके Final Answer Key आपको इस वीडियो के अंदर बताए हैं। मेरे द्वारा बताए क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हैं तो मेरे को कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट ज़रूर बताइएगा और मैं पूरे पेपर को शाम तक हल कर दूंगा। दोस्तों, मेरे द्वारा बताई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।